Cricketer mohammed shami से 2018 से अलग रह रही पत्नी hasin jahan ने एक बार फिर सोशल मीडिया पोस्ट के जरिए शमी पर संगीन आरोप लगाए हैं। 44 साल की पूर्व मॉडल hasin jahan ने शमी के प्रभाव में यूपी के अमरोहा की पुलिस पर उन पर और उनकी छोटी बेटी को प्रताड़ित करने का आरोप लगाया है। mohammed shami मूल रूप से अमरोहा के ही रहने वाले हैं। hasin jahan ने यह भी कहा कि कोलकाता की निचली अदालत ने उनके साथ इंसाफ नहीं किया। hasin jahan और mohammed shami का निकाह 6 जून 2014 को हुआ। 17 जुलाई 2015 को उनकी बेटी का जन्म हुआ, लेकिन शादी के 4 साल बाद ही hasin jahan ने 2018 में शमी पर शादी से बाहर अवैध रिश्ते रखने और शारीरिक यातनाएं देने के आरोप लगाए। hasin jahan ने कोलकाता में शमी के खिलाफ घरेलू उत्पीड़न और हत्या की कोशिश जैसे आरोपों में शिकायत दर्ज कराई, लेकिन अदालत ने शमी को इन आरोपों से बरी कर दिया। लेकिन hasin jahan ने शमी पर निशाना साधना जारी रखा। दोनों की इकलौती संतान 8 साल की बेटी आयरा भी hasin jahan के साथ ही रहती हैं। hasin jahan ने 21 मार्च 2024 को अपने इंस्टाग्राम हैंडल पर एक फोटो डाली जिस पर लिखा है, मेरी जन्म और पढ़ाई भारत में हुई है, फिर भी दिल मुसलमान होने के नाते कभी-कभी दुखी होता है। भारत में हर धर्म के लोगों को एक नजर से क्यों नहीं देखा जाता? इंसानियत से बड़ा कोई धर्म नहीं है और हर एक धार्मिक किताब यही बताती है। hasin jahan ने फोटो के साथ लंबी चौड़ी पोस्ट में भी लिखा, मेरे स्टार हस्बैंड और उसके परिवार वालों की तरफ से मेरे साथ बहुत गलत किया गया। मैं मजबूर हुई और मुझे प्रशासनिक और कोर्ट की हेल्प लेनी पड़ी, लेकिन प्रशासनिक हेल्प जिस तरह से मिलनी चाहिए थी मुझे नहीं मिली। अमरोहा पुलिस ने मुझे और मेरी बेटी को टॉर्चर किया। सरकार ने मेरी बेइज्जती और मेरे साथ हुई इनजस्टिस का तमाशा देखती रही और देख भी रही है, जबकि इन लोगों को सच्ची बात पता है, फिर भी कोलकाता लोअर कोर्ट इनजस्टिस कर रही है। hasin jahan ने पोस्ट में आगे लिखा, मैंने 6 मार्च 2024 को अमरोहा के एसपी सुधीर कुमार जी को एक कंप्लेंट दी और रिक्वेस्ट की कि साधारण पब्लिक के साथ जैसी आपकी इन्वेस्टिगेशन चलती है आप वैसे करें और एक्शन लें। उन्होंने मुझे यकीन दिलाया कि आप फिक्र ना करें, कोई भी हमें प्रेशराइज नहीं कर पाएगा। कुछ दिन कटने के बाद एफआईआर की कॉपी नहीं मिली तो मैंने फिर से एसपी जी से कांटेक्ट करने की कोशिश की, जो पॉसिबल नहीं हो पाया। एसपी अमरोहा से मिलने के लिए 18 मार्च को मैंने फिर से अपॉइंटमेंट लिया। मुझे सुबह 11 बजे का वक्त दिया गया और मैं एसपी ऑफिस पहुंच गई, लेकिन एसपी के पीआरओ सुनील कुमार ने मेरे साथ बहुत ही अभद्र बिहेवियर किया और मुझे एसपी जी से मिलने नहीं दिया जाएगा, साफ लफ्जों में कहा। hasin jahan ने आगे लिखा, मुझे बहुत रोना आया, लेकिन फिर मैंने सोचा दोगले समाज में रहती हूँ, अपने महंगे आंसू खुदा के सामने ही बहाऊंगी।
खुद को मजबूत किया और वापस आ गई। उसके बाद मैंने एसपी अमरोहा को मैसेज किया कि आपके पीआरओ ने मेरे साथ बदतमीजी की और आपसे मिलने नहीं दिया, जिसका उत्तर मुझे अभी तक नहीं आया है। और ये सब सिर्फ मुझे एक मुस्लिम औरत होने के नाते सहना पड़ रहा है। अगर मैं हिंदू होती और जितने जुल्म मेरे साथ हुए और हो रहे हैं तो शायद मेरे साथ अब तक जस्टिस हो चुका होता। मैं जानती हूँ प्रॉपर जस्टिस मुझे सुप्रीम कोर्ट से ही मिलेगी, लेकिन मेरे साथ जस्टिस ना हो इसलिए कोर्ट डेट पर डेट दे रही है। हाई कोर्ट मेरी हियरिंग लेना नहीं चाहती है। घूसखोर लोग मेरे केस की लिस्टिंग होने नहीं देते हैं। मीडिया बिकाऊ नहीं होती तो देश की पब्लिक को सच्चाई पता होती। आप लोग अब देखना, शमी अहमद बीजेपी सरकार और यूपी पुलिस की हेल्प से मुझे मर्डर का प्लान करेगा। hasin jahan ने पोस्ट के आखिर में भारत के गृह मंत्रालय, ममता बनर्जी, योगी आदित्यनाथ, राष्ट्रपति और यूपी पुलिस को भी टैग किया। जहां तक mohammed shami का सवाल है तो फिलहाल वो चोट की वजह से क्रिकेट से दूर चल रहे हैं और इस साल आईपीएल में भी अपनी टीम गुजरात टाइटंस की ओर से खेलते नजर नहीं आएंगे। ओडीआई वर्ल्ड कप के बाद से शमी कोई मैच खेलते नहीं दिखे। पिछले साल ओडीआई वर्ल्ड कप में शमी ने शानदार बॉलिंग करते हुए टूर्नामेंट में सबसे ज्यादा 24 विकेट चटकाए थे। प्रधानमंत्री Narendra Modi world cup final के बाद ड्रेसिंग रूम में mohammed shami को शाबाशी देते नजर आए थे। उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ ने भी शमी के होम टाउन अमरोहा में क्रिकेट स्टेडियम बनवाने का ऐलान किया। जनवरी में mohammed shami को अर्जुन पुरस्कार से नवाजा गया। इंडिया टीवी की सूत्रों के हवाले से एक रिपोर्ट के मुताबिक बीजेपी की ओर से mohammed shami को हाल में बंगाल से लोकसभा चुनाव लड़ने की पेशकश की गई। हालांकि शमी की ओर से इस पेशकश पर अपना रुख साफ नहीं किया गया। रणजी ट्रॉफी में शमी बंगाल की ओर से ही खेलते हैं। Deshnama के लिए खुशदीप सहगल की रिपोर्ट।
आपको ये वीडियो कैसा लगा या अगर आपके दिमाग में कोई सवाल है तो कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। वीडियो पसंद आई तो वीडियो को लाइक शेयर करना ना भूलें। फिर मुलाकात होगी आपसे, तब तक के लिए नमस्कार।